The Dawn Express, आईना सच का।
शहीदों की मज़ारों पे लगेंगे हर बरस मेले, वतन पे मरने वालों का बाकी यही निशा होगा। आज पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए उन 40 केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवानों की बरसी है, उन जवानों को श्रद्धांजलि देते हैं। आज से ठीक एक वर्ष पूर्व 14 फरवरी 2019 का वह दिन जब जम्मू से सड़क मार्ग के द्वारा अपनी छुट्टियाँ बिताने के पश्चात पच्चीस जवानों का दल श्रीनगर अपनी ड्यूटी पर लौट रहा था। एक सिरफिरे आतंकवादी द्वारा आत्मघाती हमले में 350 किलोग्राम आईईडी विस्फोट से भरी एक गाड़ी सीआरपीएफ के काफिले से टकरा दी गई और उसमें हमारे सीआरपीएफ के 40 जवान शहीद हो गए। उस आतंकवादी हमले में शहीद हुए उन 40 जवानों को आज देश भावभीनी श्रद्धांजलि दे रहा है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स ने भी आज अपने जवानों को याद करते हुए कहा कि हम न भूले हैं, न भूलेंगे। हम न भूले हैं, न माफ करेंगे। सीआरपीएफ ने अपने जवानों को याद करते हुए TWITTER पे लिखा है, तुम्हारे शौर्य के गीत कर्कश स्वर में खोए नहीं हैं, गर्व इतना था कि हम रोए नहीं। तुम्हारे शौर्य के ये गीत कर्कश स्वर में खोए नहीं, हमें गर्व इतना था कि हम देर तक रोए नहीं। उन्होंने आगे लिखा है कि हम भूले नहीं हैं, हमने छोड़ा नहीं है, हम अपने भाइयों को सलाम करते हैं जिन्होंने पुलवामा में देश के लिए कुर्बानी। पुलवामा के शहीदों को याद करते हुए उनकी पहली बरसी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी TWITTER पर संदेश देते हुए कहा, पिछले साल पुलवामा में हुए भीषण हमले में जान गंवाने वाले बहादुर शहीदों को श्रद्धांजलि। वे असाधारण व्यक्ति थे जिन्होंने हमारे राष्ट्र की सेवा और रक्षा के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। भारत उनकी शहादत को कभी नहीं भूलेगा। केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह ने शहीदों को नमन करते हुए कहा कि भारत हमेशा अपने बहादुर जवानों और परिवार, उनके परिवार का आभारी रहेगा।
जिन्होंने मातृभूमि की संप्रभुता और अखंडता के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है। गृह मंत्री ने ट्वीट कर कहा कि मैं पुलवामा हमले में शहीद को श्रद्धांजलि देता हूँ। भारत हमेशा अपने बहादुरों और उनके परिवारों के प्रति आभारी रहेगा, जिन्होंने मातृभूमि की संप्रभुता और अखंडता के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है। पुलवामा हमले के शहीदों को याद करते हुए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि भारत उन शहीदों के बलिदान को कभी नहीं भूल पाएगा। उन्होंने TWITTER पर अपने संदेश में कहा कि 2019 में आज के दिन पुलवामा में हुए नृशंस हमले के दौरान अपने कर्तव्यों और पथ पर चलते हुए शहीद जवानों को श्रद्धांजलि, भारत उनके बलिदानों को कभी भूल नहीं पाएगा। संपूर्ण राष्ट्र आतंकवाद के खिलाफ एकजुट है और हम इस खतरे के खिलाफ अपनी इस लड़ाई को जारी रखने के लिए प्रतिबद्ध हैं। पुलवामा हमले की बरसी पर उनचालीस जवानों की शहादत को याद कर जम्मू कश्मीर के लेथपोरा में सीआरपीएफ कैंप के नज़दीक एक स्मारक का निर्माण किया गया है। आज उस स्मारक पे भी उन शहीदों को अश्रुपूरित अश्रुपूरित श्रद्धांजलि अर्पित की गई। भारतीय सेना के इस वीडियो के साथ हम उन वीर जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं।